इस वीडियो एपिसोड में आप सबों का सागत है बैंकिंग एक्जाम के लिए और S.S.C. के लिए भी D.I. बड़ा इंपोर्टन्ट है ये एक चैप्टर बेस्ट टाइम और डिस्टन्स पर आधारित D.I. है रेल में आप इसको इंजॉाई करेंगे लेकिन सॉल्ब करने का तरीका कैसे होना चाहिए जिससे कि हम कम से कम समय में बना सके हैं आईए इस D.I. को देखने से रेल में आपको फाइदा मिलेगा सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ये है क्या ये है टाइं टकल इन आउस बाइ सिक्स वहिकल्स on two different days, day one and day two वहिकल्स कौन हैं? A, B, C, D, E and F इन वहिकल्स का day one, day two, day one, day two ऐसे करके दिया हुआ है कि कितने घंटे की जर्नी हुई कितना घंटा लिया यानि वहिकल्स A ने day one में भी 16 hours की जर्नी की और day two में भी 16 hours की जर्नी की और ऐसे ही different vehicles का, सभी six vehicles का two days में देवा है इसके बाद distance covered in kilometer by six vehicles इन six vehicles ने कितने distances ते किये A, B, C, D, F इन सबोंने और day one, day two दोनों में हो गया? अब इसको आफ solve कैसे करेंगे? बात यह है कि हमेशा ही questions में speed का जिक्र होगा speed का मतलब distance दिया है, time दिया है, what is speed? तो अगर हम इनका speed एक बार solve कर लें क्योंकि बार बार speeds का इस्तेमाल होगा बार बार एक ही calculation क्यों करेंगे? तो आईए सबसे पहले day one में different vehicles के speed क्या रहे और day two में different vehicles के speed क्या रहे उनको पहले note कर लेते हैं, इसके पाद आगे बढ़ते हैं मैं अमर शर्ख अपने 25 years के experience के साथ आपके सामने हूँ बैंक, SSC और रेलवे, भारती छात्र छात्राओं के लिए, योओं के लिए dream government job हैं और मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि मेरी सहायता से हजारों की संख्या में students ने अपनी इस मंजल को पाया है मैं YouTube में इसलिए आया ताकि सुदूर शत्रों में राने वाले गरीब आर्थिक रूप से जो संपन नहीं है उन्हें मदद कर सकूँ www.amarsar.in इसका one stop solution है different competitive exam के लिए उसमें courses है, affordable cost पर एक बार enroll होने के बाद उसमें PDF की रूप में सारे material available है वहाँ more online test series मौझूद है और सबसे बड़ी बात है कि अब उस पर live classes free available है mathematics रटा नहीं जाता, formula की लंबे list का ना mathematics नहीं है पहाड़ा table रटनी की जरुवत नहीं है, square याद करनी की जरुवत नहीं है concept को एक बार दीख लिया, तो mathematics दिखाई देने लगता है mathematics दिखता है, यह मेरा slogan है और लाखों की संख्या में students को mathematics दिखाई दे रहा है www.amarsar.in पर यह जो सुविधा मौजूद है, यह unique है मैं Amarsar आपको विश्वास दिलाता हूँ, कि यदि आपने पूरे concentration के साथ मेहनत की तो इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि पहले से आपका background क्या है हर student zero level से शुरू करके उस level तक जा सकता है जहां आसानी से, सरलता से, सहस्ता के साथ उसे अपना dream job मिले www.amarsar.in से आप जुड़ें और अपनी मंजिल को प्राक्त करें मैं आपकी हर संभब मज़त करने के लिए वहां तयार हूँ आई देखते हैं, speed पहले निकालते हैं तो speed को निकालने पर देखते हैं data कैसा है, किलोमेटर ने तो दिया हूआ है, time भी दिया हूआ है 16 hours में, first day, A जाता है तो 16 से divide करेंगे क्या होगा, 80 and 32 और यही A, 16 hours में यह distance तैए करता है, यह भी 80 and 4 उसी तरह से B, B देखे, 12 hours में करता है 48 and 3, मतलब यह 48 and 3, यहनि 43, किलोमेटर पर आवर इसका speed हूआ, ठेक है यह क्या, 12 hours में, 12 hours में करने से, उसके बाद यह 18 hours में 18 hours में कितना हो, 4 times बोले, 72 और 3 times C, C का देखे, 11, 11 का मतलब 63, देखे, 810 किलोमेटर, C का 18 hours में, 72 and 5 times 19 D, D देखे, D का 12 hours में, 46, और 15, 15 hours में, ठेक है, 51 E का 935, E का देखे, टेवल में 17, 55, और 546 मतलब E का 2nd, 14, 39 F का, 19 में, 57 and 7 times, 37, 133, 6, 36, यह कितना, 12 hours में यह इनके speeds के, अब question में कोई problem नहीं है, आईए, एक एक करके हम लोग देखते हैं First question हमारा है, which of the following vehicles traveled at the same speed on both the days, on both the days To speed same होने चाहिए, तो यह 43 है, कुछ problem नहीं है इसमें, B, यानि first का जो answer हुआ, B B, B कहा है, इसलिए, answer option D is answer, ठीक है, नहीं तो इस तरह के cases में, गल्ती होने के संभाव ना होती है इसके बाद, what was the difference between the speed of vehicle A on day 1 and the speed of vehicle C on the same day, in kilometer per hour देखें, day 1 में ही बात की जा रही है, difference between the speeds of vehicle A, vehicle A का day 1 में कितना है speed, 52 km per hour, देखें, 52 km per hour and speed of vehicle C, C का भी देखें, क्या है, 63, और इसका difference, difference क्या है, यानि 11, यानि 11 km per hour, यानि किस से answer ठीक है, इसके बाद, third number question, what was the speed of vehicle C on day 2 in terms of meter per second, what was the speed of vehicle C on day 2, यानि 45, in terms of meter per second, ऐसे ही बूल सकते हैं, 18 km per hour क्या होता है, 5 meter per second, तो 18 का double 36 and half, धाई गुना हुआ, 5 का double and half, 2 and half, यानि 12.5, 12.5, none of these, नहीं समझें, यह 45 km per hour है, अगर यह समझ में नहीं आता, तो आप बोलेंगे, यह 45 into 5 by 18 meter per second, ऐसे बूलेंगे, यानि के 12.5 meter per second, यह इंसर, none of these, ठीक है, इसके बाद चली, इसके बागी questions, को करते हैं, फोर्थ नम्बर कॉस्चन लेकते हैं, फोर्थ नम्बर है, the distance traveled by vehicle F on day 2 was approximately 1% of the distance traveled by it in day 1, यह distance की बात हो रही है, लेकिन approximation है, तो इसमें approximation करने का मौका मिलेगा, ही कैसे किया जाए, तो distance लेना है, F का day 2 में, F का लेना है, distance day 2 में, 636, 636, वो कितना percent है, how much percent, by it in day 1, इस F नहीं day 1 में, यानि 703, यानि कहने का मितलब यह, जो हम करेंगे रही है, यह इसका कितना percent है, हम निकालेंगे कितना percent कम है, हम लोग निकालना चाहेंगे, कि 67 जो है, वो 703 का कितना percent है, यही निकालना चाहेंगे, 703 का मतलब हुआ, 100%, 70 का मतलब हुआ, 10%, 67 10 से थोड़ा कम है, 3 का मतलब 1 भी नहीं है, हाफ समझ लिजी, तो हाफ समझ लिजी का मतलब क्या हुआ, 9.5% करें, यानि 90.5%, 90.5% को क्या बोलेंगे, 90% बोलेंगे की नहीं, यानि यह कुछ करने की ज़र्वत नहीं थी, बताता हूँ, अगर आप इसको समझना चाहते हैं, तो देखिए, इसका मतलब है 100%, इसका मतलब है 10%, और इसका मतलब है 1%, कुछ भी करने की क्या ज़र्वत है, क्या जर्वत है, 70 का मतलब 10% है, करीब करीब 70, 67 है तो 3 का मैंना, 3 को तो हाफ समझ के आस पास बोलेंगे, 3 को क्या बोलेंगे, 3 को क्या बोलेंगे, approximately half percent बोलेंगे, approximately, और इन दोनों को मिलाईए, तो 67 को क्या बोलेंगे, करीब करीब 9.5% बोलेंगे, approximately, और 9.5% less है, तो 100 minus 9.5, यानि 90.5 को क्या बोलेंगे, approximately 90%, यानि कि E is answer, बोलेंगे, इसके बाद, आईए, फिफ्ट अंबर कुश्चन, चलते हैं, फिफ्ट अंबर कुश्चन क्या है, What is the ratio of the speeds of vehicle D and vehicle E on day 2, एकदम, simple question है, कुछ खास करना नहीं है, Day 2 की बात है, speed की बात है, ratio की बात है, exactly लेना है, D and E का, D and E का लेना है, day 2 में 51 is to 39, 51 is to 39, आप जानते हैं, कि ये 3 से cancel होगा, यानि कि 17 is to 30, 17 is to 30, B is answer, ठीक है, जहां तक pre exam का सवाल है, SBIP की प्री में भी, IBPS की प्री में भी और IBPS RRB की प्री में भी और इसी तरह से SSC CGL में, Tier 1 में, ऐसी ही questions आएंगे, all the best. जो, कि ब remindingा प्री में कर दू बाता है, अइकर में हैं, अच्छा प्रूप में, टे सकत बाता है, जाचा जाता है, जनाला में एक प्रीम में प्रीम में reward, झाल झाल